Hello everyone, myself Deepika Arora from hashtag bcpskvclasses। आज की इस वीडियो में हम करेंगे क्लास टेंथ एक्सरसाइज 10.2 से question number 4। Prove that the tangents drawn at the ends of a diameter of a circle are parallel. इस क्वेश्चन में बेसिकली हमें ये प्रूफ करना है कि किसी सर्कल के डायमीटर के एंड्स पर ड्रॉ की गई टेंजेंट्स पैरेलल होती हैं। इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि हमारे पास एक सर्कल गिवन है जिसका सेंटर है ओ और ये है इसका डायमीटर, और डायमीटर के एंड से एक ये एंड हो गया और एक एंड हो गया ये। ये जो टेंजेंट्स ड्रॉ की गई हैं ये आपस में पैरेलल हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेम दे देते हैं A B C D. Diameter को नाम देंगे पी क्यू। आप कोई भी नेम ले सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल गिवन लिख लेते हैं A B and C D are two tangents at the end of the diameter. Now to prove में लिख लेंगे। हमें प्रूव करना है कि ये जो ए बी लाइन है वो सी डी के पैरेलल है। A B parallel to C D. हमने प्रीवियस क्लास में एक प्रॉपर्टी पढ़ी है, जब दो लाइनें पैरेलल होती हैं और एक होती है ट्रांसवर्सल, इसको नाम दे देती हूँ मैं ए बी, इसको दे देते हैं सी डी, और ये हो गई ट्रांसवर्सल लाइन पी क्यू। तो देखिए अगर हमारे पास ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इसको मैं ए मान लेती हूँ, इसको मान लेती हूँ बी, अगर इन दोनों का सम यानी कि ए प्लस बी 180 डिग्री हो जाता है तो ए बी क्या हो जाती है, ए बी लाइन पैरेलल हो जाएगी किसके, सी डी के। तो यही प्रॉपर्टी हम यहाँ पर यूज करेंगे। देखिए ये हमारे पास क्या है, ओ से लेकर हमारे पास क्यू तक ये रेडियस है ना, और ओ से लेकर पी तक ये भी रेडियस है। रेडियस और टेंजेंट मिलके कौन सा एंगल बनाती है, 90 डिग्री के एंगल बनाती हैं। नेक्स्ट हम ले सकते हैं बी पी ओ, एंगल ले लेते हैं, एंगल बी पी ओ कितना हो गया 90 डिग्री, और D Q O, D Q O ये एंगल कितना है 90 डिग्री, और इसमें हम रीजन में लिखेंगे tangent is perpendicular to the radius by theorem 10.1।
नेक्स्ट में हम लिख लेंगे अगर इन दोनों का, देखिए अगर हमारे पास ये ट्रांसवर्सल लाइन है और ये दोनों पैरेलल लाइन है तो ये इन दोनों का सम कितना होगा 180। हमने पहले ही बता दिया, ये भी 90 है और ये भी कितना है 90 डिग्री, 180 डिग्री हो जाएगा ना। तो हम लिख लेंगे angle BPO plus angle DQO equal to में लेफ्ट लेफ्ट साइड को प्लस करेंगे और राइट राइट साइड में प्लस कर लेंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पे लिख देंगे angle P and angle Q are interior angles is on same side of transversal line. तो हमारे पास ये हो जाएगा angle BPO plus angle DQO, 90 और 90 180। तो हम यहाँ से कह सकते हैं देयरफॉर 180 डिग्री हो गया ना सम। तो हम लिखेंगे AB is parallel to CD, hence proved. और यही हमें प्रूफ करना था। I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। If you have any doubt any query please comment below in the comment section. Video अच्छा लगे तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि लेटेस्ट आने वाले नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पे मिल जाए। तब तक के लिए बाय बाय।